Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 36 Science सब्जेक्ट की है, 9th क्लास के लिए, और बेटा इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम के लिए अलग से बनेगी तो आप वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा मोशन चैप्टर से ही आज, पोजीशन वेलोसिटी रिलेशन या फिर थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। हम दो इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ चुके हैं बेटा अपनी दो वर्कशीट के अंदर। आज हम पढ़ेंगे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। ये बहुत ही आसान है, उन दोनों से भी अगर आपको वो समझ आ गई तो ये तो बहुत आसान है, ठीक है। जिज्ञासा दीदी, ज्ञान क्या पूछ रहा है जिज्ञासा दीदी, how do we deduce, deduce मतलब होता है कि डिराइव करना, किसी चीज़ को निकालना, उत्पन्न करना। How do we deduce the third equation of motion, जो कि क्या है ये, बाय द ग्राफिकल मेथड। तो ग्राफिकल मेथड से हम कैसे डिड्यूस करते हैं, तो वो क्या बता रही है ज्ञान, वी नो डैट, ये बात रिपीट हो रही है बेटा जो पिछली वर्कशीट में थी। We know that when an object move along a straight line with the uniform acceleration it covers a definite distance in a particular time interval. तो ये क्या करती है, एक पर्टिकुलर टाइम में एक पर्टिकुलर डिस्टेंस को कवर करती है। The third equation of motion establish relation between the initial velocity, final velocity and the position of the object, यानी कि एस। तो ये क्या करती है बेटा, जो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है वो इन तीनों के बीच में रिलेशन करती है। देखो इनिशियल, फाइनल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी और ये क्या है बेटा यहाँ पर एस, यानी कि पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो इन तीनों के बीच में रिलेशन होता है ये। This equation can be derive by the velocity time graph. तो बेटा देखो हमने जो पहली दो निकाली हैं वो भी किससे निकाली हैं, वेलोसिटी टाइम ग्राफ से निकाली हैं, ठीक है, of the uniformly accelerated object, ठीक है, जिसमें क्या है एक ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट कर रहा है, यानी कि उसकी जो वेलोसिटी है वो एक डेफिनेट टाइम में डेफिनेट वैल्यू से चेंज हो रही है। This can also be obtained by the first and the second equation of motion by eliminating the t from them. और बेटा इसको हम दूसरे तरीके से भी डिड्यूस कर सकते हैं, यानी कि फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करेंगे एक, एक, मतलब कि ठीक है एक दूसरे में, और उसमें से टी को एलिमिनेट कर देंगे तो भी हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। ओके, अब बेटा ड्राइव कैसे करते हैं वो देख लेते हैं हम इसको। वन मिनट, यहाँ पे ये गायब हो गया। हाँ, तो देखो बेटा ड्राइव कैसे करते हैं हम इसको। Derive third equation of motion और टाइम टाइम एंड पोजीशन रिलेशन, ये नाम याद रखना बेटा, time and position relation by the graphical method, ठीक है। तो हमने क्या किया था बेटा, वही चीज़ हम क्या करेंगे, ग्राफ लेंगे वेलोसिटी टाइम ग्राफ का। Observe the given velocity time graph of the uniformly accelerated object, जिसमें क्या है यू हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब कि उसकी कुछ पहले से ही क्या है वेलोसिटी है, वो चल रहा है object. From this graph you can see that the initial velocity of an object is u. इस ग्राफ से हम देख रहे हैं बेटा कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, यू है एट पॉइंट ए, और with increasing to the v, और ये धीरे धीरे इंक्रीज होकर वी तक बन जाती है बी पॉइंट पर, ठीक है, मतलब कि इतनी बन जाती है v value.
इन टाइम टी, और टी टाइम लगता है उसको इतना इंक्रीज होने में, ठीक है। तो the velocity change at a uniform rate, और इस ये ऐसा कब हो पा रहा है, जब वेलोसिटी क्या है, यूनिफॉर्मली चेंज हो रही है, ठीक है। अब क्या करेंगे, draw a perpendicular line B C from point B on the X axis. फिर हम जैसे पहले करते थे, एक ड्रॉ कर ली हमने B C line X axis पर, जो कि क्या बताएगी अब बेटा, ये वेलोसिटी बताएगी, और ये इसके बीच में जो है ये पूरा का पूरा एक एरिया एंक्लोज्ड हो गया, जो हमें क्या बताएगा, डिस्टेंस कितना कवर किया है उस ऑब्जेक्ट ने टी टाइम के अंदर, ठीक है। Here the initial velocity, final velocity and time interval is represented by O A, B C और ओ सी रिस्पेक्टिवली। तो देखो बेटा क्या बोल रहा है ये कि जो हमारी फाइनल वेलोसिटी है वो किसके द्वारा दर्शाई गई है, बी सी के द्वारा, इनिशियल वेलोसिटी ओ ए के द्वारा, और जो हमारा टाइम है वो ओ सी के द्वारा दर्शाया गया है, ठीक है। और ये यहाँ से यहाँ तक मूव किया है, तो देखो इसके अंदर ये सारी वैल्यू आ गई और इतना डिस्टेंस उसने कवर किया है। तो we know that the distance travel by an object is obtain by the area enclose within the O A B C, यानी कि इस पूरे के अंदर, ठीक है। और ये बेटा क्या है, एक ट्रेपिजियम जैसा है, ठीक है। Under this velocity time graph A B, okay. अब हम क्या करेंगे, डिस्टेंस निकालेंगे। So the distance travel by an object is equal to the area of O A B C. तो इस एरिया ओ ए बी सी के इक्वल हो जाएगा। और बेटा ये देखो तुम्हें क्या कैसा दिख रहा है, एक ट्रेपीजियम जैसा दिख रहा है ना, जिसकी क्या है दो पैरेलल साइड्स हैं, ओके, और ये क्या है, एक ऐसे है और एक ऐसे है। तो इसमें हम कैसे मान लेंगे, हम इसको देखो ऐसे बनाएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। वन मिनट में क्लियर करके बना देती हूँ। यहाँ पे देखो इस तरीके से है ये कुछ, ठीक है। तो ये क्या है बेटा, एक ट्रेपीजियम है ना, तो इसमें क्या है, टू साइड्स इसकी ये पैरेलल हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो हम यहाँ पर एरिया निकालना है हमें इस सारे का, तो हम क्या लगा लेंगे, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम का फॉर्मूला लगा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा वही फॉर्मूला लगाया गया है, जो कि क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, sum of the parallel sides, यानी कि ये ए मान ली और ये बी मान ली, तो sum of the parallel side यानी कि ए प्लस बी और प्लस में क्या होता है, हाइट होता है, ठीक है। और हाइट बेटा इसकी किसके बराबर है, टी के बराबर है। देखो ये इसकी हाइट है ना, देखो मैं पॉइंट रख देती हूँ इसमें ओ ए और ये क्या था बी और ये था सी। तो देखो बेटा ओ सी क्या है, टी है, तो ये हमारी टी हो गई, तो इसकी हाइट किसके बराबर हो गई, टी के बराबर हो गई ओ सी, तो हमने यहाँ पर टी रख दी, ठीक है। और फिर बेटा ये पैरेलल साइड है इसकी ओ ए, तो एक पैरेलल साइड जो ए थी वो हमने यहाँ ओ ए रख दी जो कि यू के बराबर है। दूसरी बी सी पैरेलल साइड है जो कि किसके बराबर है बेटा, वी के, फाइनल वेलोसिटी के, ये पुट कर दी, और अपॉन में क्या आता है बेटा इसके टू आता है, ठीक है, तो वो हमने पुट कर दिया इसमें।
और सॉरी बेटा ये इनटू में है, ठीक है, हाइट जो है इनटू में आती है। तो यहाँ पर पुट करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अब बेटा from velocity time relation of first equation of motion हम जानते हैं वी क्या होती है, यू प्लस ए टी के बराबर होती है। यहाँ से हम टी की वैल्यू निकाल लेंगे तो क्या आ जाएगी, देखो यहाँ से v को इधर ले जाएंगे तो क्या होएगा, v माइनस यू ए टी के बराबर हो गया। फिर ए टी से डिवाइड कर देंगे इसको तो हमारी t की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो अब फिर t की वैल्यू को क्या करेंगे हम यहाँ पर पुट कर देंगे एक इक्वेशन में। तो जब हम इसमें पुट करेंगे बेटा, देखो ये t था ना, तो u u प्लस वी तो पहले से ही है इधर, u minus v by a और आ जाएगा अपॉन में टू पहले से ही था। तो इसको सोल्व करने के बाद हमारे पास थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन आ जाएगी बहुत ही आसानी से। ओके, ये हमारी है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। अब इससे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं बेटा, तो देखो ये हमने अपना कल भी किया था वर्कशीट में क्वेश्चन, जिसमें हमने क्या निकाला था, डिस्टेंस निकाला था सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन की हेल्प से। लेकिन इसको बेटा हम थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। वही क्वेश्चन है जिसमें क्या है, हमने पहली इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करके यू निकाल लिया था, कितना था हमारा दिया था ट्वेल्व मीटर पर सेकंड, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी। और फाइनल क्या थी, जब ये ब्रेक करता है तो दो सेकंड के बाद, मतलब दो सेकंड के बाद ये रुक जाती है, तो वेलोसिटी फाइनल जीरो थी, टाइम दो सेकंड लगा इसको, और इसने जैसे ही ब्रेक लगाया था तो वेलोसिटी चेंज हुई थी, जिसकी वजह से इसमें एक्सेलरेशन आ गई थी और जो कि रिटार्डेड थी, मतलब कि घटती जा रही थी, इसलिए माइनस आ गया था इसके आगे। और अब बोला गया एस निकालो, तो अब हम देखो इस फॉर्मूले से भी एस निकाल सकते हैं, जैसे हमने कल निकाला उससे भी निकाल सकते हैं, S equal to U T plus half A T की स्क्वायर से, ठीक है। इससे कैसे निकालेंगे, v की वैल्यू पुट कर दो, दे रखी है जीरो है, u की वैल्यू पुट कर दो, टू इंटू में a की भी वैल्यू दी हुई है वो पुट कर दो, s हमारा निकल जाएगा यहाँ से। इस तरीके से बारह मीटर आएगा, कल भी हमारा बारह मीटर ही आया था। तो आप जो सा भी फॉर्मूला चाहो वही आप लगा सकते हो और हमारा आंसर वही आएगा, ठीक है। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। फर्स्ट क्या है, write first and third equation of motion. तो फर्स्ट और थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लिखो। तो बेटा फर्स्ट क्या थी, v equal to u plus a t, ठीक है। और थर्ड इक्वेशन क्या है बेटा, ये रही हमारी two A S equal to v की स्क्वायर माइनस यू की स्क्वायर, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा, derive third equation of motion from the velocity time graph. तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ से थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन निकालो, तो हमने अभी तो निकाला बेटा, ठीक है। तो ये रहा, ये पूरा का पूरा जितना भी बॉक्स में है वो सब लिख दोगे और जो ये ग्राफ है ये भी बना दोगे, ठीक है। और ये आपको पता होना चाहिए, मैं इसलिए आपको समझाया भी, ये इंपॉर्टेंट है, ये आता है एक ना एक डेरिवेशन जरूर। अब थर्ड क्वेश्चन करते हैं बेटा, एक car start moving from rest. देखो अब यहाँ से तुम्हें वर्ड पकड़ने हैं, कैसे सोल्व करते हैं क्वेश्चन को। एक कार है स्टार्ट कर रही है फ्रॉम दी रेस्ट, मतलब कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। Attain a velocity of ten metre per second in five second, यानी कि फाइनल वेलोसिटी क्या है उसकी, टेन मीटर पर सेकेंड है। और पाँच सेकंड में उसने अटेन किया तो टी कितना हो गया, फाइव सेकेंड हो गया, फाइव मिनट दे रहा हुआ है, ठीक है, फाइव मिनट हो गया। अब if acceleration is constant then calculate, अगर एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है, तो उसकी क्या निकालो, एक्सेलरेशन निकालो और डिस्टेंस उसने कितना ट्रेवल किया वो निकालो। एस निकालना है मतलब हमें और ए निकालना है। तो चलिए देखते हैं बेटा कैसे निकालेंगे।
तो बेटा देखो, हमें यहाँ पर जो जो दिया है पहले आप लिख लोगे कि गिवन क्या क्या है, ठीक है। गिवन है मूविंग फ्रॉम द रेस्ट, मतलब कि यू हमारी जीरो है, final velocity 10 metre per second है, टाइम 5 मिनट दिया हुआ है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है बेटा कि टाइम मिनट में दिया है, जबकि यहाँ पर सेकंड में लिया हुआ है पहले वेलोसिटी में, तो हमें इसे सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि बेटा देखो 5 मिनट क्या है, बड़ी है यूनिट सेकंड से, तो जब भी हमें छोटी की तरफ जाते हैं तो हमें उसे गुना करना पड़ता है, ठीक है, उसको ज़्यादा देना पड़ेगा, ये समझ लो छोटों को ज़्यादा दिया जाता है बड़ों से, तो हम इसको क्या देंगे, गुना कर देंगे। गुना से क्या होती है, वैल्यू बढ़ जाती है। तो 60 से मल्टीप्लाई किया, हमारे पास कितने आ गई, 300 सेकेंड आ गई। ओके, अब फाइंड आउट क्या करना है वो लिखोगे बेटा। तो हमें एक्सेलरेशन निकालनी है और डिस्टेंस निकालना है। कैसे निकालोगे बेटा, एज we know, जैसा कि हम जानते हैं, first from the first equation of motion v क्या होता है, u प्लस ए टी होता है। तो यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लो, v minus u by T आ जाएगी। अब इसमें तुम जो वैल्यूज़ तुम्हें दी गई हैं बेटा वो पुट कर दो, ठीक है। पुट, पुटिंग लिखना है यहाँ पर, ठीक है। Putting the values v u t in the above equation. ये पुट की बेटा 10 मीटर पर सेकंड v था और यू हमारा 0 था, ठीक है, और टी कितना था, 300 सेकंड था। इसको सोल्व करोगे बेटा, जब काटोगे तो देखो यहाँ पर 10 मीटर पर सेकंड था और जो ये नीचे है अगर ये ऊपर जाएगी तो क्या होता है बेटा, 1 बाई हो जाएगी, ठीक है। तो 1 बाई तीन सौ सेकेंड हो गई। तो यहाँ से देखो एक 10 से एक जीरो कट गई, और जो ये था मीटर, तो मीटर यहाँ पर आ गया। यहाँ पर देखो दो नीचे सेकंड हो गई, तो 2 सेकंड का मतलब क्या होगा, सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। तो हमारा आ गया one by thirty metre per second square. ये आप मैथ में सोल्व करते हो, आपको आता होगा। तो एक्सेलरेशन हमारी इतनी आ गई। अब बेटा बी पार्ट था, डिस्टेंस निकालना था। From third equation of motion हमें क्या देखा है बेटा, टू ए एस क्या होता है, वी की स्क्वायर माइनस यू की स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पर बेटा क्या है, by putting the all the values we get v u a s, हम इनकी पुट कर देंगे और हम क्या करेंगे, क्या मिलेगा हमें, 2 तो यहाँ पर था ही, v की वैल्यू पुट कर दी हमने, a की वैल्यू पुट कर दी एक्सेलरेशन जो हमने अभी निकाली थी, और s हमें निकालना है तो उसको ऐसे ही रखेंगे। फिर यहाँ पे v की वैल्यू पुट कर दी, उसका स्क्वायर कर दिया और u हमारा 0 था। अब इसको सोल्व करेंगे बेटा तो देखो यहाँ से 2 से क्या होगा, कट जाएगा, ये कितना आएगा, 15 आएगा, तो हमने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद यहाँ पर क्या था, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो हमने मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिख, लिख लिया एज इट इज. एस था वो भी एस लिख लिया। फिर यहाँ पर देखो इसका स्क्वायर खोलेंगे तो क्या आएगा, 100 metre square per second square, सबकी स्क्वायर हो जाएगी, ठीक है, इसकी भी, इसकी भी, इसकी भी। अब क्या करेंगे बेटा, इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या होएगा, हम एस को इधर रहने देंगे और इसको इधर ले जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, पहले से ये था 100 मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, अब हम इसको इधर ले जाएंगे तो क्या होएगा बेटा, ये उल्टा हो जाएगा, वन बाई फिफ्टीन क्या हो जाएगा, फिफ्टीन बाई वन, ठीक है, तो फिफ्टीन बाई वन हो गया। और जो ये मीटर पर सेकेंड था बेटा ये भी उल्टा हो जाएगा, यानी कि सेकेंड स्क्वायर अपॉन में मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो मीटर से क्या कट गया, एक मीटर कट गया, और जो सेकंड स्क्वायर थी उससे सेकंड स्क्वायर कट गया। यहाँ पर क्या बचा, 100 मीटर प्लस में 15, तो कितना आया हम-, बेटा हमारा यहाँ पर पंद्रह सौ, एक जीरो नहीं लगाई बेटा, ये पंद्रह सौ है, ठीक है। तो पंद्रह सौ मीटर आ गया। अब हम इस पंद्रह सौ मीटर को क्या लिख सकते हैं, ऐसे भी तो कर सकते हैं, एक किलोमीटर में कितने होते हैं बेटा, एक हज़ार मीटर, तो एक मीटर में कितने होंगे, वन बाई हज़ार किलोमीटर होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पंद्रह सौ मीटर में कितने हो जाएंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, कुल मिलाकर पंद्रह सौ को हम डिवाइड कर देंगे हज़ार से, तो हमारे पास किलोमीटर में आ जाएगी वैल्यू, ठीक है। तो मतलब कि डेढ़ किलोमीटर उसने ट्रैवल किया है। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। कोई डाउट हो तो फिर भी मेरे से आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम अपना नेक्स्ट वर्कशीट करेंगे, तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.